नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी, एकदम इतने बढ़िया से फूले फूले कर्नाटका के बहुत ही फेमस, जिसे आप प्रसिद्ध भी कह सकते हैं, ये मैंगलोरी बंस। ये इतने सॉफ्ट और इतने बढ़िया होते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंगलोरी बंस बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए एक बड़ा सा बर्तन, और यहाँ पर मैंने ले लिया है केला। तो यहाँ पर ना मैंने केला ले लिया है और इसे इस तरह से छील लेंगे। इसी तरह से छील कर मैंने दो और डाल दिया है। टोटल मैंने इसके अंदर डाला है तीन केले। और यहाँ पर ना मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच जितनी चीनी। तो चीनी डालने के बाद इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है अपने हाथों की मदद से। इस तरह से मैश कर देना है पूरे आलू को। तो यहाँ पर आप देखें कि कितनी अच्छे से मैंने इसे मैश कर लिया है। बस इसी तरह से होना चाहिए, कोई भी बड़े टुकड़े नहीं रहने चाहिए। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक कप मैदा और एक कप गेहूं का आटा। वैसे तो ये सिर्फ मैदे से भी बनते हैं, पर ये गेहूं का आटा डालने से क्या होता है, ये जो मैंगलोरी बंस है ना, बढ़िया से फूलते हैं, अच्छा कलर आता है। तो जितना मैदा डाले उतना ही आटा डाले। एक एक कप मैंने दोनों डाला है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे और यहाँ पर ना मैंने आधी चम्मच जीरा को डाल दिया है, इससे काफ़ी बढ़िया फ्लेवर आता है। इसी के साथ एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे और यहाँ पर बेकिंग सोडा डालने के बाद दो से तीन चम्मच जितना मैंने इसके अंदर तेल डाल दिया है और दो चम्मच जितनी मैंने इसके अंदर दही डाल दी है। और बस इसे हमें अच्छे से अभी मिक्स करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं धीरे-धीरे इसे मिक्स करती जा रही हूँ और इसे एक आटे की तरह गूंदना है। तो ये जो मैंगलोरी बंस के लिए आटा होता है ना, वो एकदम सॉफ्ट होता है। तो बस इसी तरह से मुझे यहाँ पर पानी डालने की ज़रूरत नहीं लगी। अगर आपको पड़ती है तो आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर पानी बिल्कुल भी नहीं डाला और इस तरह से ये आटे को गूंद लिया है। आप देख सकते हैं आटा कुछ इस तरह से है, ना ही ज़्यादा सख्त है ना ही ज़्यादा नरम है, इस तरह से होना चाहिए। थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसे इस तरह से फिर से थोड़ा सा मसल लेंगे। तो तेल लगाने के बाद इस तरह से मसल लें। बस इसमें थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ता है मैंगलोरी बंस में, क्योंकि इसे, इसके जो आटा है ना, इसे रेस्ट दिया जाता है। तो बस मसल लिया। अब इसे ढककर हम रख देंगे ओवरनाइट, यानी पूरी रात। आप इसे छः से सात घंटे भी रख सकते हैं पूरे दिन में, कोई भी टाइम में। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे रात भर रखा था ओवरनाइट और ये कुछ इस तरह से हो गया है। कलर ये इस तरह से इसलिए हुआ है क्योंकि इसके अंदर हमने गेहूं का आटा डाला है। और आप देखें कि ये जो बंस के लिए आटा है ना, कुछ इस तरह से होगा। मैं सजेस्ट करूँगी आप इसे ओवरनाइट रखें तो आपके बढ़िया ये मैंगलोरी बंस बनेंगे। तो बस आटे को इस तरह से थोड़ा सा मसल लिया है। अब थोड़ा सा तेल ले लेंगे और हाथों पर थोड़ा सा लगा लेंगे और इस आटे में से ऐसे लोई निकालेंगे और दोनों हाथ के बीच में ऐसे हमें इस तरह से मसलना है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं, अच्छे से मैंने मसल लिया है और ये मैंने ये लोई तैयार कर ली है। अब यहाँ पर मैंने चकला ले लिया है, इसके ऊपर ये लोई को रखेंगे और इस तरह से बेल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं अब अच्छे से मैंने इसे बेल लिया और थोड़ा सा मोटा ही रखना है, ज़्यादा पतला नहीं। और इसके लिए जो तेल है ना अच्छा गर्म होना चाहिए, एकदम धुएंदार भी नहीं, पर मध्यम गर्म तेल में इस तरह से डाल देना है और डालने के बाद तुरंत ही इसके ऊपर इस तरह से तेल डालते जाना है। तो ये बंस इतने फूले फूले बनते हैं और इतने टेस्टी लगते हैं ना। तो यहाँ पर आप देखें कि ये बढ़िया से फूल रहे हैं तो इसे इस तरह से पलट लें और ऐसे ही करके ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। देख सकते हैं दोनों तरफ़ से एकदम सुनहरे अच्छे से हो गए हैं। तो दोनों तरफ़ से इस तरह से बीच बीच में पलटते रहे और अच्छे से ये मैंगलोरी बंस तैयार है। इसके साथ काफ़ी लोग सांभर भी लेते हैं और चटनी भी। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। ये थोड़े से नमकीन और थोड़े से मीठे का स्वाद दोनों को मिलाकर इतना बढ़िया आता है ना। और वैसे तो इसे खास करके खाया जाता है नारियल की चटनी के साथ। तो आज इस वीडियो में मैं आपको वो भी बताऊँगी कि आप नारियल की चटनी कैसे बनाएँ। तो ताज़ा नारियल नहीं हो अगर आपके पास तो सूखे नारियल भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके लिए मैंने एक मिक्सर जार ले लिया। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ नारियल के टुकड़े। यहाँ पर नारियल डालने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच भुने हुए चने, छः से सात लहसुन डाल देंगे और दो से तीन हरी मिर्ची काट कर डाल देंगे। आधे इंच अदरक के टुकड़े को बीच से काट कर डाल दिया है और एक कप जितनी मैंने इसके अंदर दही डाल दी है। थोड़े से धनिया के पत्ते और इसे ढककर हमें पीस लेना है। पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसके अंदर हमने दही का इस्तेमाल किया और एक कप जितनी डाली है तो अच्छे से पिस जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे पीस कर तैयार कर लिया है। तो ढक्कन को इस तरह से हटा ले और ये जो सूखे नारियल की चटनी है ना, दिखने में भी आपको नहीं लगेगा कुछ फ़र्क कि ये ताज़े नारियल की चटनी नहीं है और स्वाद भी बहुत बढ़िया आता है, उसमें भी कोई भी फ़र्क नहीं है। अब तड़का पैन में मैंने एक छोटी चम्मच तेल डाल दिए, जैसे गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच राई और पाँच से छः कड़ी पत्ते। राई जैसे ही चटकना शुरू हो जाए तुरंत ही गैस को बंद कर ले और गैस को बंद करने के बाद ये जो तड़का है ये चटनी के ऊपर डाल दे। आप इसे मैंगलोरी बंस के साथ तो ले ही सकते हैं, कोई भी पकौड़े, रोटी, पराठे सभी के साथ ही काफ़ी बढ़िया लगती है, डोसा, इडली, वड़ा। तो चलिए आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देख सकते हैं कितने सॉफ्ट और कितने फूले फूले हैं। ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताएँ रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलती हूँ एक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग.